सभा और राज्यसभा में जो बहस 140 मिनट नहीं हुई, उसके बदले में अब तक सुप्रीम कोर्ट में 140 घंटे बहस हो चुकी है।
जी।
सरकार में संसद में बहस ना होने की परंपरा से संसद के प्रति लोगों का सम्मान कम हो रहा है।
नमस्कार आदाब, मैं हूं इकराम और आप देख रहे हैं Hind Voice. हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट रविंद्र कुमार जी। बहुत बहुत स्वागत है सर। आज सीधे आके मिला उनसे तो क्योंकि काफ़ी दिन हो गए थे मुलाकात नहीं होती, वैसे हम रोज़ाना बात करते ही हैं। सर आज आपसे पूछूंगा धारा 370 जो कि modi सरकार ने जब दोबारा बनी 2019 में तो तुरंत अमित शाह जी ने खड़े होकर कहा कि हम हटा रहे हैं, और उतनी बहस हमें देखने को मिली नहीं। इक्का दुक्का लोग बोले और वो बोले भी याद भी नहीं क्या उन्होंने बोला। लेकिन अब इसकी जो सुनवाई है वो सुप्रीम कोर्ट में चल रही है कि जो इसको हटाने का तरीका था वो गलत था, और अब लगातार बहस सुप्रीम कोर्ट में हो रही है।
जी।
तो सर तब क्यों बहस नहीं हो पाई, विपक्ष क्यों सवाल नहीं खड़े कर पाया और सीधे सीधे हटा दी गई? क्या तरीका गलत था या जो हटाया वही गलत था? क्योंकि जो उसने भी बोला, जो भी कोई कहता था कि अगर आप इसके खिलाफ जाओगे तो दूसरी तरफ से आवाज़ आती थी आप राष्ट्रद्रोह का काम करोगे। तो बताएं सर अब क्या फिलहाल सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है?
एक बड़ी विचित्र सी बात है, 2014 के बाद जो लोग देश के लोकतंत्र में यकीन रखते हैं, समाज के विकास में यकीन रखते हैं और ये मानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट हो या हाई कोर्ट हो या संसद हो या विधानसभा हो, उनका मकसद है चीज़ों के अन्वेषण के लिए बहस करना, तर्क ढूंढना और जो सच हो और जो समाज के हित में हो वो काम करना।
जी। जी जी।
अब नरेंद्र modi की सरकार में मैं को बड़ा अफसोस होता है कि सरकार में सबसे कम ज़्यादा शिक्षित लोग हैं, सबसे कम शिक्षित लोग हैं।
अच्छा। हम्म।
इस सरकार में प्रधानमंत्री से लेकर उनकी डिग्री पे डाउट है, मंत्री है उनकी डिग्री पे डाउट है, एंटायर पॉलिटिकल साइंस की फर्जी डिग्री है।
हम्म। एंटायर पॉलिटिक्स तो गया था सर।
मैं आज दोबारा फिर आपके सामने कह रहा हूँ, कहने का तरीका अलग होना चाहिए, लेकिन उनकी डिग्री पे पूरे मुझे मुझे यकीन है कि वो वैसे ही फर्जी है जैसे modi जी पहले एक एफिडेविट दे देते कि मेरी शादी जसोदा बहन से नहीं हुई है, मैं कुंवारा हूँ।
अच्छा। अच्छा।
तो modi जी झूठ बोलने में सिद्धहस्त हैं। उनकी सरकार के मंत्री झूठ बोलते हैं, पढ़ते लिखते नहीं हैं और पढ़ने लिखने में उनकी कमी का खामियाजा इस देश के लोकतंत्र को इस रूप में उठाना पड़ रहा है कि संसद में भी बहस नहीं होती। आपको याद होगा कि जब कृषि बिल पास हुए तो कृषि बिल पास होने में सिर्फ इक्यावन मिनट लगे। तीन बड़े बिल जो बड़े ऐतिहासिक बिल थे, जो कृषि के आमूलचूल परिवर्तन को बदल रहे थे, वो इक्यावन मिनट में पास हो गए। और यही हाल हमने देखा जब दफा 370, अनुच्छेद 370 कुछ भी कह लीजिए आप, उसको हटाने की बात हुई तो पहले तो 3 अगस्त को अचानक आया कि भाई Jammu kashmir में कुछ बड़ा होने वाला है।
जी जी। जी।
बाबा रामदेव ने कहा कि कुछ बड़ा होने वाला है।
जी।
उसके बाद लोगों ने देखा कि चार तारीख को कुछ बड़ा सा हुआ और पाँच तारीख को संसद ने जो है वो बिल पास कर दिए।
जी।
और ऐसे बिल पास की धड़ाधड़, यानी संसद 11 बजे लगी, सवा ग्यारह बजे बिल पास हो गया, 12 बजे हो गया, ढाई बजे बिल पास हो गया, तीन बजे पास हो गया, और वो सारे बिल पास हो गए। और जैसा कि आपने कहा, उस समय ऐसा वातावरण बनाया गया जो लोगों ने कहा कि भाई 370 हटा रहे हो, ये गलत है, इस पे बहस होनी चाहिए, इसका एक तरीका होना चाहिए। तो ऐसा वातावरण बनाया गया कि अगर आप कह रहे हो कि 370 गलत तरीके से हटाई जा रही है या इस पर विचार होना चाहिए, तो इसका मतलब आप देश के दुश्मन हैं, आप पाकिस्तान के जासूस हो, आप चीन के जासूस हो, ऐसा एक भाव मन।
जी।
मैं हाई कोर्ट में बैठा हुआ था अपनी कैंटीन में, तो कई वकीलों ने कहा ये modi ही कर सकता है।
हम्म।
तो मैंने कहा modi कर सकता है, लेकिन गलत तरीका है, ये संसद का अपमान है, संसद को तरीके से चलाया जाना चाहिए।
हम्म।
तो वो इसलिए है कि आप एक बड़ा, एक दोनों चीज़ों में विरोधाभास देखिए कि सुप्रीम कोर्ट के पांच विद्वान न्यायाधीश 11 अगस्त से लगातार 370, 35 से 370 हटनी चाहिए, नहीं हटनी चाहिए, उसकी प्रक्रिया क्या हो, इस पर बहस कर रहे हैं।
जी। हम्म।
यानी कि अब तक जो है अगर आप पूरे घंटे जोड़ेंगे तो पूरे के पूरे लोकसभा और राज्यसभा में जो बहस 140 मिनट नहीं हुई, उसके बदले में अब तक सुप्रीम कोर्ट में 140 घंटे बहस हो चुकी है।
जी।
तो इसका मतलब यह है कि 542 जो सांसद हैं लोकसभा में और 240 के करीब जो है राज्यसभा में 238 होते हैं, तो क्या वो इतने नालायक थे कि वो संसद में इन चीज़ों पे बहस नहीं करनी चाहिए?
जी। जी जी।
प्रतिनिधि काय के हैं? 140 करोड़ लोगों के प्रतिनिधि अगर अपने मुद्दों पे बहस नहीं कर सकते तो या तो दो बातें हो सकती हैं। पहली बात तो हो सकती है कि उन्हें बेचारों को पता ही नहीं, वो इतने अनपढ़ जाहिल हैं कि उनके लिए लिख पत्थर पढ़ लोड़ा वाला है।
सांसद है, अनपढ़ तो नहीं हो सकते सर।
भाई मैं आपको आज भी कह रहा हूं, आधे से ज़्यादा सांसदों से अगर आप तुरंत बोलें बुलाकर कि भाई ये modi जी ने राजपथ का नाम कर्तव्य पथ रख दिया है, आप इसे बोर्ड पे लिख के दिखा दो, तो लिख नहीं सकते कर्तव्य पथ, ये मैं आपसे दावे से कहता हूं।
अच्छा।
और यही हाल जो है मंत्रियों का है, आधे मंत्री अपना नाम नहीं लिख सकते। मुझको तो कई बार एक हंसी आती है कि एक मंत्री थे, उनको कहा गया अपना नाम तो लिख दो, वो अपना नाम की स्पेलिंग नहीं लिख पाए, और वो फोटो अखबारों में छपी मेरे पास भी है। तो जो मंत्री अपना नाम नहीं लिख सकता, जो मंत्री जो है कर्तव्य पथ नहीं लिख सकता, वो संविधान की इतनी मोटी किताब कैसे पढ़ेगा?
तो लोग तो कहते हैं ना modi जी ने जो किया सही किया होगा।
नहीं नहीं, modi जी ने जो किया है तो लोकसभा, लोकसभा और राज्यसभा खत्म कर दो और कहो जी modi जी जो करेंगे वो ठीक है।
मैं लोगों से बात करता हूँ।
फिर तो यही तो बात है, ये ही तो तर्क जो है इन लोगों का कि modi जी ने जो किया ठीक किया है। इसका मतलब कि हम सब अपना दिमाग जो है बंद कर दो। modi जी ने खाना खा लिया, अब हमें खाना नहीं खाना। modi जी ने बढ़िया कपड़े पहन लिए, अब मैं नंगा रहूंगा। modi जी सुबह शौचालय हो आए, अब मैं शौचालय नहीं जाऊंगा। modi जी आज नहा लिए, मैं नहाऊंगा नहीं। modi जी ने बाल बाल लिए, मैं नहीं बाऊंगा। तो भाई हम आदमी है, ये बंदर है।
आदमी को, हर आदमी को अपने स्व विवेक से रहने का अधिकार है, सोचने का अधिकार है। और बहुमत का मतलब यह है, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने बड़ी अच्छी बात कही थी कि लोकतंत्र में बहुमत का मतलब यह है कि यह फैसला बहुमत से लिया गया, लेकिन बहुमत हमेशा सही हो ये सही नहीं है। बहुमत गलत भी हो सकता है। जिन लोगों ने सुकरात को जहर पिलाया वो बहुमत से ही फैसला लिया गया था कि सुकरात को जहर पिलाया जाए। आज उन विचारों को कोई नहीं जानता, सिर्फ सुकरात को नाम जानते हैं कि जिस आदमी को बहुमत ने दोषी ठहराया। गैलीलियो के साथ भी यही हुआ, उसने जो बात कही उसके लिए उसको माफी मांगनी पड़ी। हमने बोला और इतिहास में इतने लोगों लोगों को जिंदा जलाया गया, लोगों को मारा गया, लोगों को सजा दी गई। तो बहुमत का मतलब सही नहीं है, बहुमत का मतलब यह है कि मेजॉरिटी लोग क्या सोचते हैं, ये मतलब होता है। अब जो 370 की बात है, अब उसमें तीन नई बातें बड़ी विचित्र आई हैं।
जी।
पहली बात तो अब ये आई कि वहाँ के जो गवर्नर हैं सतपाल मलिक, उन्होंने कहा कि मुझे दिल्ली से आदेश मिला कि एक चिट्ठी आ रही है, उस पर आप साइन करके भेज दो।
जी।
और उन्होंने बिना अपना दिमाग लगाए दिल्ली से चिट्ठी आई थी, 4 अगस्त को सुबह उस पर साइन किए और दिल्ली भेज दी, जिसे कि सरकार ने संसद में पेश किया कि वहाँ के गवर्नर ने वहाँ की जो संविधान सभा की शक्तियाँ हैं उनका इस्तेमाल करते हुए ये कहा है कि यहाँ पर 370 अनुच्छेद की जो धारा है वो हटा दो।
जी जी। अच्छा।
लेकिन संसद ने जो बहस नहीं की उस बहस को अब सुप्रीम कोर्ट को करना पड़ रहा है। और डी वाई चंद्रचूड़ जो सुप्रीम कोर्ट के हमारे प्रधान न्यायाधीश हैं, उन्होंने कई बार कहा है कि संसद जब बिल पास करती है तो वो अपनी अकल का इस्तेमाल नहीं करती, बहस नहीं करती, उनकी गतिविधियां, उनकी संसद की जो डिबेट्स हैं उनमें हमें कोई दिशा नहीं मिलती कि हम समझ सकें कि इनका मंतव्य क्या था।
जी जी।
आज भी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिबेट पे बहस इसलिए होती है कि जिन लोगों ने संविधान बनाया आखिर उनका मंशा क्या थी। लोकसभा में जब बिल पास होते हैं, अभी जो मानसून सत्र चला, मानसून सत्र में 23 बिल पास हुए और 23 बिल के बारे में मैं आपको आज भी कह रहा हूं, एक मिनट की बहस नहीं हुई, किसी भी 23 बिलों पर एक मिनट की बहस नहीं हुई। और वो इसलिए नहीं की गई कि जानबूझकर लोकसभा के सभापति और राज्यसभा के जो चेयरमैन हैं, उन दोनों ने जो है एक षड्यंत्र करके एक वातावरण ऐसा बनाया कि लोकसभा ना चले और लोकसभा ना चले विपक्ष उसका बहिष्कार करे और संसद में जो है विपक्ष के अनुपस्थिति में सारे बिल फटाफट पास हो जाए। और सारे बिल पास हो रहे हैं, बाद में उस पर पता चलेगा ये बिल गलत है या सही है। अभी भी जैसे कहा जा रहा है आईपीसी बदलेंगे, सीआरपीसी बदलेंगे, एविडेंस एक्ट बदलेंगे, लेकिन ये भी सरकार पास करा सकती है। लेकिन जैसा कि मैंने अभी आपको कहा, इस सरकार में संसद में बहस ना होने की परंपरा से संसद के प्रति लोगों का सम्मान कम हो रहा है। जैसे मैंने आपको कहा ना, ये सारे अनपढ़ हैं, ये सारे जाहिल हैं, ये पढ़ते नहीं लिखते नहीं, क्योंकि किसी को प्रतिभा का मौका ही नहीं दोगे
तो जब modi जी तो हैं एक अकेला सब पे भारी, वो सब कुछ कर सकते हैं।
तो वो भी तो नहीं भाषण देते हैं, वो भी नहीं जाते।
तो दो घंटे का भाषण दिया तो था सर।
दो घंटे का भाषण दिया, उसमें छिहत्तर गलतियां थी।
और modi जी शब्दों में नहीं बोल पाते। मैंने आपको बहुत पहले कहा था, जब modi जी का राजनीतिक पराभव होगा, पतन होगा, तो उनका गला जो है ना, ये सबसे बड़ा गुण है, यही उनका हाथ छोड़ देगा, साथ छोड़ देगा। जिस दिन उनकी जबान बंद हो जाएगी तो modi जी फिर जो है ना, वो गूँगी फिल्में जो आती थी, याद है चार्ली चैपलिन की, उसमें मूक फिल्में होती थी, वो इशारों से बताता था ऐसा ऐसा।
जी जी।
तो modi जी भी ऐसे ही भाषण देंगे और टेलीप्रॉम्प्टर पे लिखा आएगा कि नीचे पढ़ लो जी, modi जी के कहने का मतलब ये था। या कालिदास की कहानी याद आ जाएगी कि कालिदास और विद्योत्तमा का जब वो हो रहा था वाद विवाद, तब उसमें ये शर्त थी कि कालिदास बोलेगा नहीं, सिर्फ इशारों में बात करेगा। तो modi जी इशारों में बात करेंगे, लेकिन संसद इशारों में बात करने के लिए नहीं बनी। संसद का मकसद है कि वो बहस करे, विचार करे और विचार करके जो है अब जब अपने हम मंतव्य जनता तक पहुंचाए, तभी जनता की आवाज़ वो बनेगी।
जी जी।
आज के समय में गूँगी बहरी संसद जो है देश की लोकतंत्र की आत्मा के साथ बलात्कार कर रही है। और अभी आपने दूसरा एक चीज़ देखा कि अभी सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जब अनुच्छेद 370 की बहस खत्म हो जाएगी तो हम महाराष्ट्र में जो दल बदल हुआ है एकनाथ शिंदे की सरकार का, उस पर बहस सुनेंगे।
जी।
अब उसमें एक नई खबर आई है कि एकनाथ शिंदे के वकीलों ने या और लोगों ने उनको सलाह दी कि तुम्हारे जो 40 सांसदों को वहाँ के जो राहुल नार्वेकर जो विधानसभा अध्यक्ष हैं, उन्होंने जो नोटिस जारी किया, तो उसमें उन्होंने कहा, अकल लगाई कि इसका जवाब देना है तो हर विधायक ने जो जवाब दिया वो 6000 पेज का है। 6000 पेज का जवाब है, ताकि इस मामले की प्रक्रिया को बड़ा लंबा खींचा जा सके।
अच्छा। लंबा खींचा जा सके। जी।
लेकिन इन्हें नहीं पता कि संविधान में, कानून में हर चीज की व्यवस्था है। सीआरपीसी में व्यवस्था है, सीपीसी में व्यवस्था है। सीपीसी में व्यवस्था है कि जब भी जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर होता है उसके सामने दो पक्ष आते हैं, एक ने अपनी बात कही, दूसरे ने उसका जवाब दिया।
जी।
अब जवाब में अगर दूसरा पक्ष 6000 पेज दे देता है तो जज को क्या करना है? जज को करने के लिए सीपीसी में लिखा हुआ है कि उसे एक बी डायरी रखनी है। बी डायरी का मतलब वो सारी चीज़ नोट करेगा कि इसे भाई 6000 पेज का जवाब दिया, तीन सवाल का जवाब था, इसे रामायण की कहानी लगा दी, इसे महाभारत की कहानी लगा दी, ताकि ये कोर्ट का समय खराब कर रहा है, इसकी इंटेंशन गलत है। और दूसरा क्या है, उससे फुटनोट में लिखना होता है कि जो जिस्ट ऑफ एविडेंस जो है, जो उसने दिए हैं, उनकी समरी क्या है, इसका कहने का मंतव्य क्या है।
जी। हम्म हम्म।
अगर वो मंतव्य कह रहा है तो एक लाइन में भी आप बता सकते हो कि एक आदमी को ये बताना कि मेरे को एक पुराना चुटकुला याद आता है कि एक आदमी पागल खाने गया तो वहाँ उसे एक आदमी मिला और उसे पागल से पूछा, भाई तू यहाँ क्यों है?
जी जी।
कहते जी मैं किताब लिखता हूँ, इसलिए मुझे पागल खाने ले आए। तो उसने पूछा तू किताब लिखता है और फिर पागल खाने में क्या हुआ? कहता जी मैंने एक कहानी लिखी थी। क्या थी? बोला जी घोड़ा सड़क पे दौड़ रहा है और घोड़ा तो उसने कहा किताब ला के दिखा, उसने किताब ला के दिखाई, तो उसमें लिखा हुआ था घोड़ा सड़क पर दौड़ रहा है, पड़ाक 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 पड़ाक, पहले पेज से लेके छह सौवें पेज तक जो है पड़ाक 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 पड़ाक। ये उसने कहा भाई ये क्या है? कहता घोड़ा सड़क पे दौड़ रहा है। तो उसको इसलिए पागल माना गया कि ये रिपीटिशन कर रहा है।
जी।
तो ये घोड़ा सड़क पे दौड़ रहा है, ये इकतालीस जो विधायक हैं एकनाथ शिंदे के, ये ऐसे ही पागल हैं, इन्हें विधानसभा से निकालकर पागल खाने में भेजना चाहिए। और सुप्रीम कोर्ट जब इसकी सुनवाई करे तो मेरे अगर इस नज़ीर को ध्यान में रखे तो ये जरूर कहे कि इनका मेंटल चेकअप होना चाहिए। ये सांसद विधायक बनने लायक नहीं है, ये जनता के समय का और पैसे का दुरुपयोग कर रहे हैं। और इन सबको एकनाथ शिंदे और उसके सारे के सारे विधायकों को बम्बई के किसी पागल खाने में इलाज के लिए भर्ती किया जाए, ये सुप्रीम कोर्ट को आदेश देना चाहिए।
सर एक सवाल आखिर अगली सुनवाई कब होगी ताकि हम अगला अपडेट दे सकें धारा 370 पे? जी।
वो तो चल रही है, चल रही है वो तो जब तक मेरे हिसाब से वो सुनवाई जो है, क्योंकि दो दिन सुप्रीम कोर्ट को modi जी के आदेश पर काम करने से रोक दिया गया है।
चल रही है, अच्छा।
आठ तारीख को यह है कि जी ट्वेंटी का सम्मेलन है और जी ट्वेंटी का सम्मेलन ऐसे किया जा रहा है कि वो कहा जा रहा है कि दो लाख दस हज़ार लोग आएंगे, लेकिन सड़क पर किसी को चलने की अनुमति नहीं होगी।
हम्म।
हर जगह कर्फ्यू होगा, हर दुकान बंद होगी, हर मार्केट बंद होगी, हर मॉल बंद होगा। तो अब मैं सोच रहा था कि जो विदेशी आएंगे वो हिंदुस्तान में देखेंगे कैसे? जब हम कहीं विदेश जाते हैं, किसी सम्मेलन वगैरह में जाते हैं, सरकार डरी हुई है।
यानी कोरोना से भी भयंकर स्थिति होने वाली है।
सरकार को लगता है कि हमारी पोल ना खुल जाए, और पोल खुलने का डर इनको इसलिए रहता है, जब ट्रंप साहब आए थे तो सबको याद है क्या किया था, नकली दीवार बना दी, पेंट कर दिया, स्प्रे कर दिया कि भाई ये घास पे हरा रंग कर दिया था, लगे घास हरी है।
दीवारों पे। जी जी।
तो अब जो है आया है कि दो लाख दस हजार जो है गमले लगाए जाएंगे। अरे भाई तुमने पेड़ उगाए होते तो जरूरत ही नहीं थी, यानी पहले गमले लाओगे, फिर उगाओगे, फिर उन्हें घर ले जाओगे। तो एक तरह से हमारी सरकार जो है विदेशियों के सामने देश की एक अच्छी छवि पेश करना चाहती है, लेकिन वो नहीं चाहती कि हिंदुस्तान का आम आदमी किसी विदेशी से मिले या कोई विदेशी किसी आम आदमी से मिले। तो ऐसी हालत में आप समझिए ये सम्मेलन जो है कर्फ्यू के दौरान होगा, ये वैसे ही सम्मेलन होगा जैसा सम्मेलन जो है हिटलर के टाइम में जर्मनी में न्यूमबर्ग में होता था।
बहुत बहुत शुक्रिया सर, आज आपने धारा 370 का सारा एनालाइज किया है कि फ़िलहाल सुप्रीम कोर्ट में उसकी लगातार सुनवाई चल रही है और आगे भी चलेगी। साथ ही जो जी ट्वेंटी समिट होना है उसके बारे में भी थोड़ा बहुत हमने बात की है, लेकिन आगे हम इस पर पूरा एपिसोड बनाएंगे। तो अभी आप इस वीडियो के बारे में नीचे कमेंट कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। कल फिर रविंद्र जी से मुलाकात होगी, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त।